बच्चों, आज मैं आप लोगों को बताऊँगी ABCD को पढ़ना और उसमें कलर्स को फिल करना। तो आइए मैं आपको पहले क्या बताती हूँ, कलर्स के नेम। ये कौन सा कलर है? ये है ऑरेंज कलर। ये कौन सा कलर है? ये है रेड कलर। ये है देखिए येलो कलर। ये कौन सा कलर है? ये है ब्लैक कलर। और ये है देखिए कौन सा कलर? ग्रीन कलर। तो अब आइए मैं आपको क्या बताती हूँ कलर्स को फिल करना। तो बच्चों पहले क्या आता है? पहले आता है ए। और ये कौन सा कलर है? ये है ग्रीन कलर। तो ग्रीन कलर हम ए में फिल करते हैं। ए मीन्स क्या होता है? ए मीन्स होता है एंट। एंट मीन्स होती है चींटी। क्या होती है एंट मीन्स? एंट मीन्स चींटी होती है। ए के बाद क्या आता है? ए के बाद आता है बी। क्या आता है बच्चों? बी आता है। और ये कौन सा कलर है? यह है ब्लैक कलर। तो बी में हम लोग ब्लैक कलर को फिल करते हैं। बी मीन्स होता है बॉल। बॉल मीन्स होती है गेंद। क्या होती है बॉल मीन्स? बॉल मीन्स गेंद होती है। तो बी में हम कौन से कलर को फिल करते हैं? ब्लैक कलर को। बी के बाद क्या आता है? बी के बाद आता है सी। क्या आता है बच्चों? सी आता है। और ये कौन सा कलर है? ये है येलो कलर। तो येलो कलर से हम लोग सी को कलर करते हैं। सी मीन्स होता है केक। क्या होता है C means? C means cake होता है। तो सी में देखिए हम लोग येलो कलर को फिल कर दिए। सी के बाद क्या आता है? सी के बाद आता है डी। और ये कौन सा कलर है? ये है रेड कलर। तो डी में हम रेड कलर को फिल करते हैं। डी मीन्स होता है डॉग। डॉग मीन्स होता है कुत्ता। क्या होता है डॉग मीन्स? कुत्ता होता है। डी के बाद आता है ई। और ये कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर है। तो ई में हम ऑरेंज कलर को फिल करते हैं। ई मीन्स क्या होता है? ई मीन्स होता है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स क्या होता है? एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। क्या होता है बच्चों? एलिफेंट मीन्स हाथी होता है। अब आइए हम लोग स्मॉल लेटर के ABCD में कलर्स को फिल करते हैं। ये कौन सा कलर है? ये है ऑरेंज कलर। तो ऑरेंज कलर हम लोग स्मॉल लेटर के ए में फिल करते हैं। ए मीन्स होता है Apple। Apple मीन्स होता है सेब। तो देखिए ए में ऑरेंज कलर फिल हो गया। ए के बाद क्या आता है? ए के बाद आता है बी। और ये कौन सा कलर है? ये है रेड कलर। तो बी मीन्स होता है बॉल। बॉल मीन्स होती है गेंद। क्या होती है बॉल मीन्स? बॉल मीन्स गेंद होती है। तो आइए अब हम लोग आगे चलते हैं। बी के बाद क्या आता है? बी के बाद आता है सी। और ये कौन सा कलर है? ये है येलो कलर। सी मीन्स होता है केक। क्या होता है C means? C means cake होता है। सी के बाद क्या आता है बच्चों? सी के बाद आता है डी। और देखिए ये कौन सा कलर है? ब्लैक कलर है। तो डी में हम लोग ब्लैक कलर को फिल करते हैं। डी मीन्स क्या होता है? डी मीन्स होता है डॉग। डॉग मीन्स होता है कुत्ता। डी के बाद आता है ई।
और ये देखिए कौन सा कलर है? ग्रीन कलर है। ई मीन्स क्या होता है? ई मीन्स होता है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू.